तो यहां पर बेसिकली हम लोग वही पुरानी चीज़े चेक आउट करेंगे लिखिन यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसको आज डेली ड्रैवर के लिए यूज करना है नहीं करना है और भी मेरी महनत पे थोड़ा जोड़ डालते हुए जो सब्सक्राइब बटन है करके उसको डबाने का ना भूलें तो थोड़ा महर्वान ही हो जाएगी हमारे पर ठीक है क्योंकि वैसे भी तीन-चार दिन से तव्यत खराब है लेकिन उसके बाद भी मैं वीडियो कंटिन्यूस बना रहा हूं बाकी ठीक है जब दना टाइम वेस्ट करते चले शुरू करत करें पर व्रजन जो है वहां लोग को यहां पर देखने मिलता है बीटा पर जो कि 22 जयां जो डैव है उसके उपर बेज़ है जो की अम।बड़ रहे हैं उनके नाम यहां पर हम लोग को देखने मिल जाता यह अगर हम लोग इसके ओल लिज सपेक्स पर जाए अनौरइड 14 ह है पफ करनल है जो कि 1578 आप स्ट्रूम के ऊपर बेस है इसका रहा और कुछ यहां पर ज्यादा डीडेल्स नहीं है आता है यहीं पर ही सेटिंग पर वापस से तो यहां लोग को मिवाई का मेन्यू रहता है वह हम लोग को यहां पर देखने को मिल जाता है इस रोम की उपर का नाम देखने को मिल जाता है यहीं पर यहां पर यहां पर देखने को मिल जाता है जो कि आप अपने अकॉर्डिंग यहां पर चेंज आउट कर सकते हो जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो मैंने यहां पर अपलाई किया तो आपको यहां ऊपर आइकन जो हैं वह चेंज होते हुए देखने को मिले हैं तो काफी बढ़ी आया और काफी अच्छा लगा मुझे यहां पर एवन दो अगर हम लोग यहां पर यहां पर भी हम लोग को थोड़े वह चीज़ देखने को मिल जाती है इसके अलबावा आगर हम लोग वापस से आए तो यहां पर वच्छाई उसमें नेटवर इंटरनेट में मुझे कोई दिक्कत नहीं हो यहां पर देख पारे होगे यहां पर देखने को मिल लेकिन वह एन आर जो है मतलब जो फीचर है वह यहां पर मुझे इनेबल देखने को नहीं मिल ला अगर यहीं पर दिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले पर हम लोग को वही पुराने ओप्सन है देखने को मिल जाता है और यहां अगर इस तरीके की कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल लिया बैटरी की बात की जा तो बैटरी का स्टाइक हम लोग को कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है त्री आर का मुझे स्क्रीन अन टाइम अभी तक की देखने को मिला है और यहां पर अगर मैं देखा हूं तो यह 15.45 पर मिनिट एक्टिव ड्रेन है यह सबसे ज़्यादा अगर आप एक मॉडरेट यूजर हो तो आपको 10.72 आपको यहां पर आर एक्टिव ड्रेन देखने को मिल जाएगा यहीं पर वापस हम लोग सेटिंग पर आ जाते हैं तो सेटिंग पर देखने के बाद हम लोग एडिशनल पर जाएंगे यहां पर हम लोग को वही पुराने ओप्सिंस देखने मिल जाता है राय में स्ट्रेंशन हो गया अकाउंट इंसिंग हो गया अइडिशनल आप वीचर्स में हम लोग को यहां पर सौमी क्लाउड सेक्यूरिटी फाइंड डियाइस एमाइप डिवाइस एक्टिवेशन बैक आप रिस्टोर केट्स एंड एंटर स्ट्रेंशन पर जहां पे मैंने जुह वाल प्र सेट किया हुआ ता वह वॉल पेपर मैं ilo यहाँ वापस राद ने था आये को वहां always on में देखने को मिल जाएगा यहां भाई सब वालवीपर नहीं चेंज जो यह क्या था भाई अभी तो मैंने थोड़ी देर पहले यह चीज की काम तो कर रहे थे अच्छा लॉक स्क्रिंट मैंने लगा दिया था सौरी तो अब यहां हम लोग वापस से हो में स्क्रिं अब आजाता है यहां लगो को सब्सक्रिंट पयर यहां पे लगाता है पर शिल जाता है एस लगे को से चेने कंश्म मिल जाता है अब आजाते हैं देखो एंटू टू बेंचमार्क पे तो एंटू टू बेंचमार्क का जो हम लोग को स्कोर देखने को मिला था वो था कुछ इस तरीके का जहां पर 3.32369 के असपस हम लोग को देखने को मिला इसको 7.3 celsius हम लोग को बैटरी इंक्रीज होता हुआ देखने को की बात की जाएं तो सिंगल में 1308 देखने को मिला मल्टी में 3399 देखने को मिला जो की काफी अच्छा स्कोर है cpu डॉटरल की बात की जाएं तो मैक्रिम जी आई-पे हम लोग को 3,26,000 के आस-पास है और यहां पर हम लोग को 3,00,000 के आस-पास देखने को मिल जाते हैं आवर ultimate mode होता है जो performance mode होता है उसको enable करने के बाद ही मैंने यहां पर test किये हूँ है अब यहीं पर ही आगा हम लोग सेफटी नेट की बाई सहाब जब से cpu total मतलब play store से हटा है तब से मेरे साथ ऐसा हो रहा है कि मैं यहां पर चीजे कर ही नहीं पा रहा हूं वापस से manage क्योंकि उन 20 fps भी हम लोग को यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर सेफटी नेट की अगर बात करें तो सेफटी नेट है यहां पर हम लोग को बाई डिफल्ट पास देखने को मिल जाता है और यहां पर मुझे play store पर netflix भी देखने मिलता है that means certificate एकदम fixed है okay play store तो उसमें भी कोई द perfect है मतलब आपको 10 से 12 परसेंट आपको active train देखने मिल जाता है idle train आपको लगबग 0.5 या मैं का रहा हूं 0.6 भी देखने मिल जाता है तो भी उसमें कोई दिक्कत नहीं है और काफी अच्छा है और अगर आप एक highway user हो तो आपको थोड़ा battery को लेके मतलब उतना भी नहीं हो साथ जा सकते हो अगर नहीं on किया आपने performance mode तो बैटरी आपकी थोड़ी और बच जाएगी नहीं तो आपका जो temperature है वो 42 CS तक की चला जाएगा यहां पर तो यह कुछ conclusion है मेरे उसके लिए कि हाँ यह आपको मैं as a daily driver के लिए प्रिफर कर सकता है even though gaming के लिए भी मैं आपको कर सकता हूँ आप इसके साथ basically जा सकते हो easily तो that's it for this video मिलते हैं अगले वीडियो में तक ले बाइबाए आप में आपको लेडान आपको करता है अर लोडता है झाल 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 झाल